जय हिंद साथियों। साथ ही आप सभी को पता होगा कि जापान की राजधानी टोक्यो में पैरा ओलंपिक गेम्स चल रहे हैं साथी, और इस वक्त जो हमारे दिव्यांग खिलाड़ी हैं, जो भारत की शान है साथी, वो उसमें अपना कमाल दिखाना चालू कर दिए हैं साथी। स्टार्ट हो गया भारत का कमाल। और साथ ही उसमें से भारत का जो पहला मेडल है वो सिल्वर के रूप में आया है। ये कौन लेकर आई हैं? तो ये साथी दिव्यांग खिलाड़ी हैं, टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविना पटेल। तो साथी देखिए, ये व्हील चेयर पर बैठकर खेलती हैं साथी, टेबल टेनिस खेलती हैं, और ये क्या लेकर आई हैं साथी? सिल्वर। तो चलिए आज देखते हैं न्यूज़ पूरी साथी। पर उससे पहले अगर आप अपने परिवार Exam India War पर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर इसका सदस्य बने, लाइक शेयर कमेंट कर अपना प्यार दें, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें। तो साथ ही न्यूज़ देखते हैं। भाविना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक्स में भारत को दिलाया पहला सिल्वर मेडल, रचा इतिहास। तो साथ ही देखते हैं न्यूज़ को पूरी तरह से। भारतीय पैरा टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक खेलों में रजत पदक अपने नाम किया है। यानी कौन सा मेडल मिला है साथी? Silver medal. Bhavina Patel महिला एकल वर्ग फोर के फाइनल में चीन की झोव यिंग से हार गईं। यानी किससे हारी हैं साथी? तो ये चीन की झोव यिंग हैं। इस तरह उन्होंने टोक्यो पैरालंपिक खेलों में सिल्वर मेडल के साथ संतोष करना पड़ा है। टोक्यो में जारी पैरालंपिक खेलों में भारत का ये पहला पदक है जो सिल्वर मेडल के रूप में आया है। इस तरह खेल दिवस भारत के लिए खास हो गया। उनतीस अगस्त को ये पहला मेडल आया है साथी, और आप सभी को पता होगा कि उनतीस अगस्त को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। भाविना पटेल को चीन की झोउ यिंग से तीन जीरो से हार का सामना करना पड़ा। हालांकि बावजूद इसके भारत ने टोक्यो में पैरालंपिक में पहला पदक जीत लिया है। भाविना पटेल ने रजत पदक जीता और टेबल टेनिस इतिहास में भारत के लिए यह पहला पदक भी है। इस तरह भाविना पटेल ने देश के लिए इतिहास रच दिया है। टोक्यो ओलंपिक खेलों में भी भारत को पहला पदक रजत के रूप में मिला है साथी। अब साथ ही देखते हैं भाविना पटेल जी के जीवन के बारे में। तो गुजरात के मेहसाणा जिले में जन्मी भाविना पटेल ने विश्व पटल पर अपनी छाप छोड़ी है। चूँकि परचून की दुकान के घर का गुजारा चलाने वाले हंसमुख भाई पटेल, यानी उन, इनके पिताजी का नाम क्या है? हंसमुख भाई पटेल, और ये छोटी सी परचून की दुकान है। इनकी जो बेटी हैं साथी भाविना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक खेलों में रजत पदक अपने नाम किया। हालांकि उनको स्वर्ण पदक की दावेदार माना जा रहा था क्योंकि उन्होंने फाइनल में से पहले इस तक शानदार खेल दिखाया था, लेकिन राष्ट्रीय खेल दिवस के मौके पर किस्मत ने साथ नहीं दिया।
आपको बता दें कि व्हील चेयर पर खेलने वाली भावना पटेल, भाविना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक खेलों में फाइनल में पहला गेम्स ग्यारह सात के अंतर से गंवा दिया। ऐसे में दूसरे खेल में उनसे उम्मीद थी कि वे वापसी करेंगी, लेकिन दूसरा गेम भी वे ग्यारह पाँच के अंदर से हार गई और तीसरे गेम में ग्यारह छः से हार गई और गोल्ड मेडल का सपना चकनाचूर हो गया। तो साथ ही हार या जीत एक खिलाड़ी के लिए, एक योद्धा के लिए कोई मायने नहीं रखती साथी। वो सिर्फ पूरे मन से, पूरी शिद्दत से खेलते हैं। तो वो हार गई या जीत गई, इससे कोई बात या कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना पड़ना चाहिए। पर वो दिव्यांग होते हुए किस तरह अपना प्रभाव दिखाया, किस प्रकार अपने देश के लिए जुनून से लड़ी, वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। सिल्वर मेडल ही मिला तो क्या हुआ, गोल्ड नहीं मिला तो क्या हुआ, साथ ही सिल्वर से ही बहुत खुश हैं हम। हम सभी भारतवासियों के लिए बहुत ही खुशी भरा पल है। तो भाविना पटेल जी के लिए एक सब्सक्राइब, एक लाइक, एक कमेंट, एक शेयर तो बनता है। प्लीज़ अपने परिवार Exam India War को सपोर्ट करें, अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।